नमस्कार आप देख रहे हैं YIS News रामपुर में पत्रकार से मारपीट करने में चार निलंबित नशेरी गालीबाज TG2, SSO और दो लाइन्मेन पर बिजली विभागने की कार्यवाही रामपुर में नशेरी गालीबाज TG2 द्वारा पावर सब स्टेशन पर हंगामा बर पाया गया था TG2 ने इस दोरान पत्रकार के साथ गाली गलोज और मारपीट की थी, जिससे पत्रकार गंभीर रूप से घायल हो गया था इस मामले में विद्यूत विभाग ने कड़ा एक्षन लेते हुए नशेरी गालीबाज TG2, SSO और दो लाइन्मेन पर निलंबन की कार्यवाही की है पत्रकारों के संगठन ने इस मामले में रोश व्यक्त किया था अधिर नाइट बिजली कर रहा हैं क्या मामला है इस जो काइंट हुआ है पर्टो पाड़ीगर सब्सक्राइशन पर टीजी टूने पर रहे हैं इस तरीके से आपके उपर हमला किया है बिल्ली भाग के करमचारी ने तो अब जिस तरीके से कारवाई हो रही है ना है कि अधिकारी है उन्हें अपना वजांड धिया है कि हम ने कारवाई के वी पूरा सतोती देदी है लहाजा और इसी के खिलाब नहीं बल्कि तीन और वोग हैं दो पेट्रोलमन हैं उनके खिलाब दी क्योंके जो जुसने वहाँ पेंगामा कड़ा गया एक तो वह ड्रंकन था दूसरी बात वह आउट आफ ड्यूटी वहां मौझूद था जो कि उसकी मौझूद की दाहिर करती है कि वह अनैतिक कार्रे करना था वहां कि उसने जो सबस्टेशन है उसको शराब कार्टा बना रख है तो प्राइमे फेसी जो है विभाग ने उनके खिलाब संसुति कर दी है चाल लोगों खिलाब निलंबन की कारवाई जिस तरीके से वीडियो वाइरल हो रही है और उसमें कुछ शराबी की धूमी का दिखाई दे रही है तो क्या पुलिस ने जो कारवाई किये उससे है तो है तो यह तो गंबीर धाराओं में होने चाहिए था शांती बन ठोड़ी है और हमारे संग्यान में यह भी आया है कि इससे पहले भी वह जो यहां के पूर एक्सियंथ है उनका ट्रांसफर हुआ है इससे वह खुछ था तर असल वह अंबागु का निशा करता है प्लस करता है और यहां पर बड़ी पावली थी बात पर कि यहां पर कोई भी गुटका खाकर पान तंबाग को खाकर नहीं इदर भी रहते हैं तो इस से लेकर जब उनका जब यहां से ट्रांसर हुआ है तो वह बहुत खुछ था और वह इसको एंजॉय करने के यहीं वहां पर मौ जिस तरीके से स्वाहीम जी मानेत अपरात पतरकार हैं और हम देख रहे हैं सोचल मीडिया पर लगातार वीडियो ट्रेंड कर रहे हैं और इसके लिए जहां तक भी हमें नहाए के लिए लगना पड़ेगा हम लगने को त्यार हैं अलकि विभाग जो बिजली विभाग है उ श्वासान नो प्लस कारवाई की है आगे भी हम अमीड करते हैं कि यह गरीमा लगातार बनी रहेगी